Hi everyone, welcome back to my channel runclasses4u में। जैसा कि आप थंबनेल में देख पा रहे हो कि आज हम Class 9th prashnawali 11.2 के जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उन सभी को करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के हम महत्वपूर्ण सेशन की। उससे पहले मैं आपको सभी को महत्वपूर्ण जो फार्मूले हैं, सूत्र हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। सवाल तो हम करेंगे ही करेंगे, ठीक है। चलिए देख लीजिए, ये है ये है आपका क्या हो गया, ये पूरा गोला है और इसकी त्रिज्या कितनी है, आर है, ठीक है। आप जानते हो कि जो गोले का आयतन कितना होता है वो होता है चार बटे तीन पाई आर क्यूब। अगर आपसे पूछ ले अर्ध गोले का तो आधा कर दो, इसका कितना हो जाएगा दो बटे तीन पाई आर क्यूब। इसके बाद गोले का प्रष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, क्योंकि आप सभी जानते हो एक गोला पर बना हुआ कोण कितना होता है तीन सौ साठ डिग्री, यानी कि नब्बे तो चार पाई हो गया, पाई का मान कितना होता है एक सौ अस्सी, ठीक है। तो पूरा कितना हो जाएगा चार पाई आर स्क्वायर. गोले का प्रष्ठीय क्षेत्रफल कितना हो जाएगा आपका चार पाई आर स्क्वायर, ठीक है। चलिए इसके बाद अर्ध गोले का प्रष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है टू पाई आर स्क्वायर. ये फार्मूले मैं बता रहा हूँ क्योंकि ये आपके फार्मूले जो है एग्जाम में आते हैं और इनसे सवाल आपके पूछे जाते हैं, ठीक है। कभी-कभी सब कभी-कभी जो है आपसे सीधे फार्मूला ही पूछ लिया जाता है। इसके बाद अर्ध गोले का वक्र प्रष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है, वो होता है टू पाई आर स्क्वायर, यानी पूरे का पूरे गोले का आधा कर दीजिए। इसके बाद अर्ध गोले का कुल प्रष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है थ्री पाई आर स्क्वायर. सही है, क्यों होता है, क्योंकि आप जब भी जानते हो कि अर्ध गोले का कुल प्रष्ठीय क्षेत्रफल होता है, यानी दोनों फलकों को हम लोग लेते हैं इस तरह से, क्या होता है दोनों फलकों को लेने पर तो क्या हो जाता है टू पाई आर स्क्वायर तो होता ही होता है आधे वाले का, और पाई आर स्क्वायर ऊपर वाला और जुड़ जाता है, तभी हो जाता है आपका तीन पाई आर स्क्वायर. सभी आप प्रश्न को याद रखेंगे और सूत्र भी आप लोग याद रखना, ठीक है। चलिए कौन कहाँ पे प्रश्न, कौन से प्रश्न पे कौन सा सूत्र लगाना है ये आपको अच्छी तरीके से आना चाहिए, ठीक है। मैंने सभी फार्मूले आपको बता दिए। चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के हम पहले सवाल की, ठीक है। तो पहला सवाल क्या बोला गया है कि निम्न त्रिज्या वाले गोले का प्रष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, कितनी है दस पॉइंट पाँच, ठीक है। तो पहला ही सवाल है और कर लेते हैं हम लोग। त्रिज्या कितनी है तो लिख लो आप यहाँ, क्या है गोले की त्रिज्या कितनी है, त्रिज्या आर वो है आपकी दस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। और आपसे पूछा क्या है गोले का प्रष्ठीय क्षेत्रफल, तो गोले का प्रष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, ठीक है, गोले का प्रष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है आपका ए, क्या होता है अभी मैंने बताया फोर पाई आर स्क्वायर ये होता है। तो निकाल लो क्या हो जाएगा, यहाँ से निकालो तो क्या हो जाएगा, ए बराबर हो जाएगा फोर पाई का मान कितना रखते हो आप लोग, बाईस बटे सात, ये कंपलसरी होता है रखना, ठीक है। आर कितना आया आपका दस पॉइंट पाँच आर स्क्वायर है, तभी दस पॉइंट पाँच दो बार करेंगे, ठीक है। अगर यहाँ से पॉइंट हटाओ तो जीरो बढ़ा दो, यहाँ पे पॉइंट हटाओ तो जीरो, तो ये बराबर कितना आ जाएगा आपका चार गुणा बाईस बटे सात गुणा एक सौ पाँच बटे दस गुणा एक सौ पाँच बटे दस। अब इनको काटेंगे हम लोग अच्छे से, ठीक है। देखो यहाँ से दो दूनी चार, दो पंजे दस, दो एकम दो और दो पंजे दस, समझ में आ रहा है। इसके बाद सात से काट लो, सात से काटोगे नहीं काटोगे बताओ, सात एकम सात, सात पन्ना पैंतीस, ठीक है, पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच, तो क्या आ गया आपका ए, तो आ गया आपका बाईस गुणा तीन और गुणा इक्कीस, यही तो बचा था। तो ए बराबर आपका आ जाएगा कितना, बाईस गुणा इक्कीस तिया तिरसठ, ठीक है। तो इनकी आप गुणा कर लो, बाईस और तिरसठ की गुणा कर लो तो कितना आ जाएगा आपका तेरह सौ छियासी, क्या हो जाएगा मात्रक सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि क्षेत्रफल क्या होता है वर्ग में होता है, ठीक है। कैसे गुणा करी हमने, तिरसठ और बाईस की आप लोग गुणा करके देख सकते हो, दो तिया छः, दो छंग बारह, दो तिया छः, दो छंग बारह, कितना आ गया छः आठ और तीन और एक, कितना आ गया तेरह सौ छियासी। तो यही क्या हो गया हमारा राइट आंसर हो गया। तो यहाँ लिख सकते हो आप क्या, गोले का प्रष्ठीय क्षेत्रफल, गोले का क्या लिख लोगे प्रष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। आराम से कर लिया आप लोगों ने आसानी से, ठीक है। चलिए दूसरा प्रश्न, दूसरा क्या बोला गया, इसी का दूसरा पार्ट है पाँच पॉइंट छः। आप गोले की त्रिज्या कितनी दी है, दूसरा पार्ट है ये, ठीक है। वो पहला था गोले की त्रिज्या कितनी दी है, दूसरा पार्ट है, ठीक है ना। गोले की त्रिज्या अभी कितनी दी थी वो आर, वो दी है आपको पाँच पॉइंट छः सेंटीमीटर है कि नहीं। अब निकालो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। तो क्या होता है गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल जो ए है वो हमें क्या बताना था, तो क्या फार्मूला होता है लगा लो, ठीक है। तो क्या लिखोगे, गोले का प्रष्ठीय क्षेत्रफल। मैं बहुत आसानी से समझा रहा हूँ, कभी आपका सवाल गलत नहीं होगा। क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। क्या हो जाएगा, चार पाई का मान बाईस बटे सात आर पाँच पॉइंट छः गुणा पाँच पॉइंट छः और यहाँ हटा दो दस बढ़ा दो, यानी पॉइंट हटा दिया तो हमने यहाँ पे बढ़ा दिया, ठीक है। आप इन्हें काट लो, देखो दो दूनी चार, दो पंजे दस और दो पंजे दस। अब इधर सात एकम सात, सात अट्ठे छप्पन, तो कितना आ गया आपका ए बराबर आ गया बाईस गुणा आठ गुणा पाँच छः और बटे पाँच गुणा पाँच, यही आ गया आपका। आया या नहीं आया आप ये बताइए, ठीक है। आ गया, ये आया या नहीं आया ये बताओ पहले, ठीक है। क्लियर हुआ? इनकी अब गुणा करेंगे, ठीक है। तो ए बराबर बाईस और आठ की गुणा करो, आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह, एक सत्रह गुणा छप्पन और बटे आपका पचम पच्चीस, एक सौ छिहत्तर और छप्पन की गुणा कर लो, ठीक है। तो एक सौ छिहत्तर और छप्पन की गुणा करोगे, छः छंग छत्तीस हासिल लगे तीन, छः सत्ते बयालीस और तीन पैंतालीस हासिल लगे चार और छः एकम छः चार दस, ठीक है। इधर पाँच छः तीस, पाँच सत्ते पैंतीस, तीन अड़तीस, पाँच एकम पाँच और तीन कितने हो गए आपके आठ, ठीक है। देखो पाँच छः तीस हासिल लगे तीन, पाँच सत्ते पैंतीस, तीन अड़तीस, फिर हासिल लगे तीन, पाँच एक पाँच तीन आठ, यहाँ छः, यहाँ पाँच, यहाँ आठ, यहाँ नौ, कितना आ गया आपका ए, जो ए आ गया आपको गुणा करी हमने, कितना आ गया अट्ठावन, अट्ठानवे और छप्पन बटे पच्चीस, ठीक है। अगर आप इनको काटोगे तो क्या हो जाएगा, पच्चीस तिया पचहत्तर, ठीक है। पच्चीस तिया कितने होते हैं पचहत्तर, ये इस तरह से आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये बराबर आपको कितना देखने को मिलेगा, तीन तीन नौ चार दशमलव चौबीस सेंटीमीटर स्क्वायर। इसको आप भाग कर लेना, आपका यही आंसर आएगा। तो गोले का प्रष्ठीय क्षेत्रफल कितना आ गया, यहाँ लिख लेते हैं, गोले का प्रष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए समझ में आ गया इसका। अब हम करेंगे तीसरा पार्ट, ठीक है। तीसरा पार्ट क्या है, तो आप दे रखा है आर, आर कितनी दे रखी है आपको, चौदह सेंटीमीटर, ठीक है। फिर लिखेंगे तीसरा पार्ट में क्या लिखने वाले हो, गोले की त्रिज्या कितनी दे रखी आर आपकी दे रखी है वो चौदह सेंटीमीटर। तो क्या लिखोगे, गोले का प्रष्ठीय क्षेत्रफल, ये तो निकालना है मैं, प्रष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है आपका ए, वो होता है फोर पाई आर स्क्वायर, यही होता है, ठीक है। चलो सारे मान रखेंगे, क्या हो जाएगा आपका चार बाईस बटे सात पाई का मान होता है, आर कितना है चौदह, तो चौदह गुणा चौदह करेंगे हम लोग दो बार, ठीक है। कर लिया आपने, काटो सात दूनी चौदह, तो यहाँ से जो ए बराबर आ जाएगा बाईस चौक अट्ठासी और चौदह दूनी अट्ठाईस, ठीक है, यही आएगा आपका। तो इसकी गुणा कर लो आपस में, इसकी जब आपस में आप लोग गुणा करोगे तो कितना आ जाएगा आपका चौबीस चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर। आप इकाई का देखो अठूठ चौंसठ, लास्ट में कितना आना चाहिए था चार, ठीक है। तो यही आपका क्या हो गया, राइट आंसर हो गया, ठीक है। समझ में आ गया, तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलिए अब हम दूसरे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। बोला गया निम्न व्यास वाले गोले का प्रष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अब ये आपको क्या दे रखा है, व्यास दे रखा है, तब आपको प्रष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है, ठीक है। दूसरा, चलो दूसरा भी करते हैं, अच्छे से करते हैं, कोई दिक्कत वाली कोनो टेंशन ना है हमें, ठीक है। चलिए दूसरा सवाल क्या दे रखा है आपको, जो व्यास, ठीक है, गोले का ऐसे लिख लो, गोले का व्यास कितना दे रखा है, दूसरे का पहला पार्ट कर रहे हैं ना, गोले का व्यास क्या होता है डी, वो होता है आपका चौदह सेंटीमीटर। गोले का व्यास तो त्रिज्या में क्या संबंध होता है, गोले का व्यास व त्रिज्या में संबंध क्या होता है संबंध, तो वो होता है आपका जो गोल व्यास होता है। देखो यही तो होता है गोला, ध्यान देना आप लोग, अच्छे से मैं समझा रहा हूँ, यही तो गोला है, ये पूरा क्या है व्यास, ये दे रखा है आपको कितना, कितना दे रखा है, ये चौदह दे रखा है। त्रिज्या कहाँ पे होती है आपकी, यहाँ पे, तो कितनी होती है आधी, तो कितनी रह जाएगी सात, सात सेंटीमीटर रह जाएगी, नहीं रह जाएगी, ये चौदह है। तो गोला और व्यास की त्रिज्या में क्या संबंध होता है, तो होता है आपका क्या होता है, वो होता है आपका टू आर, है कि नहीं। ये देखो एक है, ये कितना होगा टू आर बराबर डी, यानी कि त्रिज्या यानी कि दो गुणा क्या संबंध होता है, दो गुणा त्रिज्या बराबर क्या होता है व्यास।
व्यास जो है त्रिज्या का दूना होता है, ठीक है, समझ में आ गया। व्यास क्या ही है, डी, समझ में आ गया आप। तो यहाँ से आ गया आपका टू आर बराबर कितना, डी, दो गुणा आर बराबर व्यास कितना है आपका चौदह, आर बराबर कितना हो जाएगा, दो के साथ क्या है आर गुणा में है तो दो कायम हो जाए इधर भाग में, बटे दो कितना हो जाएगा, दो सत्ते चौदह। यहाँ से आपकी आर निकल के आ जाएगी सात सेंटीमीटर। आपसे पूछा क्या है, आपसे क्या पूछा है, गोले का प्रष्ठीय क्षेत्रफल निकाल लो, ठीक है, यहाँ से निकाल लें आप लोग, क्या गोले का प्रष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है, बहुत आसानी से कर रहे हैं आप लोग, ठीक है ना। क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, यही होता है, ठीक है। सारे मार रखोगे क्या हो जाएगा, फोर पाई बाईस बटे सात गुणा आर आपकी है सात गुणा सात का स्क्वायर क्यों है लगा, इसलिए दो बार गुणा हो गई, सात एकम सात, कितना आ जाएगा अब यहाँ से जो ए आ जाएगा, बाईस चौक कितने होते हैं, अट्ठासी गुणा सात, कर लो गुणा तो कितना आ जाएगा, सात अट्ठे छप्पन, सात अट्ठे छप्पन, कितना आ जाएगा, देखो ध्यान से, सात अट्ठे छप्पन हासिल लगे पाँच, सात अट्ठे छप्पन और पाँच कितने होते हैं, इकसठ, छः सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आपका राइट आंसर हो गया, कितना, छः सौ सोलह ही होता है, देख लेना आप लोग, ठीक है, बिल्कुल सही है, ठीक है, क्लियर। चलो इसी का हम करते हैं अब दूसरा पार्ट, ठीक है। दूसरा पार्ट में क्या बोला गया है, ठीक है, ये बोला गया है कि व्यास दे रखा है कि नहीं, कितना, इक्कीस सेंटीमीटर। चलो यहाँ से फिर लिखेंगे गोले का व्यास बराबर कितना है आपका, इक्कीस सेंटीमीटर, ये होता है आपका डी। तो त्रिज्या कैसे निकालोगे आप लोग, तो त्रिज्या जो है आर आपको निकालनी है। अभी हमने बताया था, क्या बताया था, तो गुरुजी अभी आपने बताया था टू आर बराबर होता है डी के बराबर, तो दो गुणा आर व्यास कितना है आपका इक्कीस, आर कितनी हो जाएगी आपकी इक्कीस बटा दो सेंटीमीटर। अब निकाल लो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल यहाँ से, है कि नहीं, तो लिखो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल। मैं अच्छे से समझा रहा हूँ, आप भी कर पा रहे हो अच्छे से। क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, सारे मार रखो, चार गुणा बाईस बटे सात, आर कितना है इक्कीस बटे दो गुणा इक्कीस बटे दो, ठीक है। अब ये देखो सात से कट जाएगा, सात तिया इक्कीस, दो एकम दो और ना दो दूनी चार, दो एकम दो और दो एकम दो, कितना आ गया आपका ए, देख लो ध्यान से, यहाँ बाईस बचा गुणा तीन बचा और गुणा क्या बचा इक्कीस, यही तो बचा।
अरे यही तो बचा, देख लीजिए, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ए आपका बाईस गुणा इक्कीस यहाँ तिरसठ, तो वही फिर आ गया, कितना आएगा आपका, वही चीज़ आ गई ना, कितना तेरह छियासी, अभी हमने करा था ना तेरह छियासी सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आपका क्लियर आंसर हो गया, बिल्कुल अच्छे से आपने समझ लिया, ठीक है। तो गोले का प्रष्ठीय क्षेत्रफल कितना आ गया, तेरह सौ छियासी सेंटीमीटर स्क्वायर। अब तीसरा पार्ट देखो क्या बोला है, व्यास दे रखा है तीन पॉइंट पाँच मीटर, ठीक है, कितना दे रखा है आपकी, दे रखा है मीटर, ये यूनिटों का विशेष ध्यान रखेंगे दोस्तों, है कि नहीं। चलो अब की दे रखा है आपको थर्ड पार्ट में, थर्ड पार्ट में क्या दे रखा है, गोले का व्यास, गोले का व्यास जो डी दे रखा है वो मीटर में दे रखा है, कितना दे रखा है आपको, देखो ध्यान से तीन पॉइंट पाँच, कितना दे रखा है तीन पॉइंट पाँच मीटर, ठीक है। तो गोले की त्रिज्या क्या हो जाएगी, गोले की त्रिज्या आप निकालोगे क्या होती है, टू आर बराबर कितने की हो जाएगी, तीन पॉइंट पाँच, सीधे कर दिया हमने, ठीक है। आर बराबर क्या हो जाएगा, तीन पॉइंट पाँच बटे दो, यहाँ से हटाओ जीरो बढ़ा दो, ठीक है, काट लो इसे, काटोगे क्या हो जाएगा, पाँच छः बीस, पाँच सत्ते पैंतीस, कितना आ गया सात बटे चार आया। तो निकाल लो अब गोले का प्रष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है, क्या निकालोगे, गोले का प्रष्ठीय क्षेत्रफल क्या हो जाएगा आपका, ए हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। मार रखो सबके, मार रख लो आप लोग, कितना हो जाएगा चार गुणा पाई का मान बाईस बटे सात आर सात बटे चार गुणा सात बटे चार, दूमा गुणा क्यों हुई, क्योंकि आपकी त्रिज्या यहाँ पे स्क्वायर में, इसलिए। तो सात से एक सात काटो, चार से चार काट लो, ठीक है, दो दूनी चार और यहाँ ग्यारह, ठीक है, कितना आ गया आपका ये ग्यारह सत्ते सतहत्तर, ग्यारह सत्ते कितने हो गए, यहाँ कितना बचा ग्यारह सत्ते सतहत्तर और बटे कितना दो, यही आ गया आपका मीटर स्क्वायर। ये आपका बिल्कुल सही आंसर है। अगर आप इसको और काटो और काटोगे तो कितना आ जाएगा आपका अड़तीस पॉइंट पाँच, ठीक है। इसको काटोगे दो तिया छः और दो अट्ठे सोलह और कितना बचा एक, दो पंजे दस, अड़तीस पॉइंट पाँच मीटर स्क्वायर। ये भी आपका सही आंसर है, ठीक है। समझ पाए तो उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे से समझ गए होंगे, ठीक है। चलिए अब हम नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तीसरा तीसरा बोला गया है कि 10 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक अर्धगोले का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, किसका, अर्धगोले का आपको निकालना है, तीसरे का।
ठीक है, अच्छे से पढ़ लिया आपने, अच्छे से सवाल भी करेंगे। ठीक है, चलो देखते हैं ये भी प्रश्न आप सभी कर पा रहे हो ना, अच्छे से समझ पा रहे हो ना, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए और चैनल को जो है क्या करना है आपको लाइक भी कर देना है। ठीक है, चलिए ये तीसरा, दस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्ध गोले का कुल प्रष्ठीय क्षेत्रफल। तो आपको क्या दिया है ये लिख लो, सबसे पहले दिया है, ठीक है, अर्ध गोले की त्रिज्या क्या दे रखा है आपको, अर्ध गोले की त्रिज्या ये दे रखी है आपको। त्रिज्या क्या है आपकी आर, कितनी है दस सेंटीमीटर। आपसे क्या पूछा है, अर्ध गोले का कुल प्रष्ठीय क्षेत्रफल। तो क्या होता है अर्ध गोले का, क्या फार्मूला मैंने बताया था, कुल प्रष्ठीय क्षेत्रफल। क्या फार्मूला मैंने बताया बताओ, अभी मैंने बताया था आपको। ठीक है, आपको याद होगा ना अच्छे से। ठीक है, क्या होता है आपका तीन पाई आर स्क्वायर, क्या होता है तीन पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ से जो ए बराबर हो जाएगा कितना तीन, और पाई कितना लेना है आपको तीन पॉइंट चौदह, यहाँ बोल दिया है कितना लेना है आपको तीन पॉइंट चौदह गुणा आर कितना है दस गुणा दस, है कि नहीं, दस गुणा दस क्यों हुई, क्योंकि दो बार में आर स्क्वायर है इसीलिए। तो यहाँ से ए कितना हो जाएगा आपका तीन गुणा, ये कितना हो जाएगा आपका तीन पॉइंट चौदह गुणा सौ, इसकी गुणा करोगे तो पॉइंट हट जाएगा, कितना आ जाएगा तीन सौ चौदह, तीन गुणा तीन सौ चौदह हो गया नहीं हो गया, क्योंकि अगर यहाँ से आप पॉइंट हटाओगे ये सौ बढ़ा दोगे, सौ से सौ कट जाएंगे, तो ये कितना आ गया आपका, समझ में आया आप तो आ गया होगा क्लियर, तीन गुणा तीन सौ चौदह। तो ये गुणा कर लो, तीन चौकू बारह, तीन एकम तीन एक, चार तीन तिया नौ, कितना आ गया आपका नौ सौ बयालीस क्या सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आपका राइट आंसर है। ठीक है, क्लियर हो गया चौथा सवाल। बोलोगे जी गुरुजी मज़ा आ गया, बहुत अच्छे से समझ में आ गया। ठीक है, चलो चौथा सवाल करते हैं अब। चौथा बोला गया एक गोलाकार गुब्बारे में हवा भरने पर उसकी त्रिज्या सात सेंटीमीटर से चौदह सेंटीमीटर हो जाती है। इन दोनों स्थितियों में गुब्बारे के पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात कीजिए। ठीक है, इन क्या करना है आपको, पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात, यानी कि कोई गुब्बारा है गोलाकार, उसमें हवा भरने पर उसकी त्रिज्या पहले सात सेंटीमीटर थी, जैसे ही आपने हवा भरी तो कितनी हो गई चौदह सेंटीमीटर। तो इन स्थितियों में गुब्बारे के पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात जो है आपको बताना है। ठीक है, चलिए तो क्या क्या दिया है वो तो लिख लेंगे, आपने सब देख ली, सात से चौदह है। चलो कैसे आप करोगे ये देखना होता है आपको। तो क्या करोगे, गोलाकार गुब्बारे की त्रिज्या यहाँ लिख लो, गोलाकार गुब्बारे की त्रिज्या मान लो, ठीक है, माना ऐसे कर लो, माना क्या हो जाएगी त्रिज्या, मान लो कितनी है आर वन, आर वन कितनी है तो सात सेंटीमीटर, माना नहीं है, ठीक है, दिया रखा है, कितनी है सात सेंटीमीटर। हवा भरने पर गोलाकार, अब हवा भर दी आपने, ठीक है, तो लिखोगे हवा भरने पर गोलाकार, गोलाकार गुब्बारे की त्रिज्या, गोलाकार गुब्बारे की त्रिज्या अब कितनी हो जाती है आर टू, वो हो जाती है आपकी चौदह सेंटीमीटर। पहले थी सात, हवा भरने से पहले गुब्बारे की त्रिज्या कितनी थी सात, जब आपने हवा भर दी तो कितनी हो जाती है आपकी चौदह सेंटीमीटर। ठीक है, तो सबसे पहले क्या निकालेंगे हम लोग, गोलाकार गुब्बारे का प्रष्ठीय क्षेत्रफल निकाल लो, तो यहाँ से हल कर लो आप, ठीक है, हल क्या लिखोगे, गोलाकार गुब्बारे का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या मानोगे इसे ए वन मान लो, है कि नहीं, क्या हो जाएगा आपका, तो वो हो जाएगा आपका four pi R one square. ठीक है, तो यहाँ से जो ए वन आ जाएगा वो फोर पाई कितना रखने वाले हो आप लोग, ठीक है, कितना रखोगे पाई, तो पाई रहने दो, आर कितनी है आर वन स्क्वायर ही रहने दो, ठीक है, ये रहने दो। इसके बाद अब क्या निकालोगे, ये सारी चीज़ें ऐसे ही रहने दो, इसे मान लो समीकरण एक मान लो, क्योंकि हमें क्या अनुपात बताना है, अनुपात बताने के लिए क्या हो गया आपस में ये कट जाएंगे, फिर लिखोगे हवा भरने पर गोलाकार गुब्बारे की, गुब्बारे की का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाल लो, पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है, क्या हो जाएगा आपका ए टू, ये ए टू हो जाएगा कितना four pi R two square हो गया। ये ये समीकरण क्या हो गया आपका दो हो गया, नहीं हो गया। आप क्या लिखने वाले हो समीकरण एक व दो से, ठीक है, क्या लिखोगे समीकरण एक को दो से भाग करने पर, ठीक है, या तो आप ए वन, ये क्षेत्रफल एरिया क्या होता है ए वन, आप एस वन भी मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो क्या हो जाएगा आपका ये, ठीक है, यहाँ से लिख लोगे गोलाकार गुब्बारे का पृष्ठीय क्षेत्रफल, यहाँ लिखोगे गोलाकार गुब्बारे का प्रष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है, बराबर क्या था आपका, ये था four pi R one square बटे क्या हो जाएगा, हवा, हवा भरने पर गोलाकार गुब्बारे का ये प्रष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है, क्षेत्रफल कितना होता है, वो होता है आपका बटे में लिखोगे four pi R two square, four pi से फोर पाई कट जाएगा तो आपका कितना बचेगा आर वन स्क्वायर बटे are to का स्क्वायर। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ए वन बटे ए टू बराबर, ठीक है, क्या हो जाएगा, आर वन कितनी है आपकी, आर वन है आपकी सात, तो सात का करोगे स्क्वायर, सात गुणा सात, are to कितनी है आपकी चौदह, तो चौदह गुणा चौदह, तो सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह, कितना हो जाएगा एक बटे चार, कितना हो जाएगा आपका एक बटे चार। तो पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात कितना आ गया, ठीक है, तो पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात कितना है, तो वो है आपका ए वन बटे ए टू कितना आ गया एक बटे चार, ये आपका आंसर हो गया। या क्या हो जाएगा ए वन अनुपात ए टू बराबर एक अनुपात चार, ये आपका सही आंसर है। यही आपसे पूछा था, अनुपात आपने अच्छे से निकाल दिया, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को शेयर कर देना और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के प्रश्न जो हैं आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो चलिए ये हमारे चार सवाल हो गए, पांचवा अब हम कल करेंगे, ठीक है। Thank you.